Good morning dear students. बेटा आज हम अपनी प्रैक्टिस बुक की यूनिट फोर कंपैरिजन्स की वर्कशीट टू करेंगे। वर्कशीट वन और कुछ रूल्स जो थे हम कि कैसे एक एडजेक्टिव की कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनाई जाती है, उनके बारे में डिस्कस किया पेज नंबर थर्टी पर हमने। तो आज हम अपना काम थर्टी वन पेज से स्टार्ट करेंगे। थर्टी वन पेज पर वर्कशीट टू है हमारी। इसमें आपको क्या दिया गया है कि एक इंटरनेट पर W W India Chimes dot com के नाम से साइट है, उस पर कुछ बच्चों ने एवरीडे जो है वेरियस इश्यूज़ जो होती हैं उन पर अपनी वोटिंग की है। Given below is the percentage of votes for and against a particular issue. किसी एक इशू के ऊपर कुछ बच्चों ने वोट किए हैं उनके फेवर में और उनके अगेंस्ट। जैसे आपको यहाँ पर फर्स्ट सेंटेंस के नीचे yes seventy eight percent, no twenty percent, can't say two percent. तो ये कुछ इश्यूज़ हैं जिन पर बच्चों ने अपने व्यूज़ दिए हैं, इन्हें हमें देखना है और appropriate degree of comparison in sentences में फिल करनी है। फर्स्ट है जैसे Campa Cola is dash than Pepsi, और आपको ब्रैकेट में दिया गया है टेस्टी, कि 78% कहते हैं कि हाँ कैंपा कोला जो है पेप्सी से टेस्टी है। दो चीज़ों के बीच में कंपेयर हो रहा है, पहले तो हम ये देखेंगे इसमें, और 20% कहते हैं कि नहीं ये कैंपा कोला जो है पेप्सी से टेस्टी नहीं है ज़्यादा, और 2% लोग बच्चों ने कोई भी अपनी राय नहीं दी। तो यहाँ पर हमें मेन तो ये देखना है कि कौन सी डिग्री ऑफ कंपैरिजन आप इसमें फील करेंगे। तो टेस्टी वर्ड हमारा एडजेक्टिव है और इसकी हमें कौन सी डिग्री ऑफ कंपैरिजन बनानी पड़ेगी, कंपैरेटिव डिग्री ऑफ कंपैरिजन। क्यों? कैंपा कोला जो है पेप्सी से ज़्यादा टेस्टी है। यहाँ पर हम टू टाइप्स की ड्रिंक में कंपेयर कर रहे हैं, कैंपा कोला एंड पेप्सी। जब हम दो चीज़ों के बीच में कंपेयर करेंगे तो हम comparative degree of adjective use करेंगे, जो कि हमारी ई आर लगाकर बनेगी। लेकिन एक और रूल हमने अभी पीछे पढ़ा कि अगर कोई एडजेक्टिव वाई से एंड हो रहा है, जैसे टेस्टी वर्ड है तो ये वाई से एंड हो रहा है, लेकिन इससे पहले कॉन्सोनेंट है, मीन्स आपके अल्फ़ाबेट्स जो मैंने बताए कि A E I O U vowels को छोड़कर बाकी जो अल्फ़ाबेट्स हैं बी सी डी वो हमारे कॉन्सोनेंट कहलाते हैं। तो वाई से पहले हमारा टी कॉन्सोनेंट आया है, अगर वाई से पहले कॉन्सोनेंट आएगा तो हम वाई को रिमूव करके आई में चेंज करेंगे इसे और फिर इसके साथ ई आर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, टेस्टियर।
सेकंड है J K Rowling is a dash writer than Enid Blyton. Famous आपको एडजेक्टिव दिया है फेमस। फेमस लॉन्गर वर्ड में काउंट होता है, जैसे हमने टेस्टी वर्ड को हम एक ही बार में बोलते हैं टेस्टी, और यहाँ पर फेमस टू टाइप दो पार्ट्स में करके इसको बोलेंगे हम, और इनको लॉन्गर वर्ड कहा गया है आपकी बुक में। आगे जाकर इनके बारे में आप और ज़्यादा स्टडी करेंगे। मैंने कल भी आपको बताया था पिछली वीडियो में कि जब आप किसी डिक्शनरी में किसी भी वर्ड की प्रोनाउंसिएशन देखते हैं तो उसमें कुछ वर्ड्स को पार्ट्स में डिवाइड करके लिखा होता है और एक्सेंट दिया होता है, छोटी छोटी लाइनें दी हुई हो पे, उसके ऊपर एक्सेंट दिया होता है कि यहाँ पर हम थोड़ा सा रुकेंगे। तो इस तरह से ये फेमस जो वर्ड है ये टू सिलेबल वाला वर्ड है और इसकी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए हम मोर और मोस्ट का यूज़ करेंगे। लॉन्गर वर्ड जो टू सिलेबल वाले या टू से ज़्यादा सिलेबल वाले वर्ड वर्ड होते हैं उनके लिए हम मोर और मोस्ट यूज़ करते हैं कंपैरेटिव और सुपरलेटिव बनाने के लिए। तो यहाँ पर भी हमारा जे के राउलिंग और एनी ब्लिटन के बीच में, दो राइटर्स के बीच में कंपैरिजन है, तो यहाँ पर भी हम comparative degree of comparison use करेंगे। फेमस की क्या बनेगा, मोर फेमस। थर्ड है हमारा Roshan can give a dash performance than Shah Alam, कि जो रोशन है वो शाह आलम से ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस, पावरफुल परफॉर्मेंस दे सकता है। टू के बीच में कंपैरिजन है और पावरफुल का कंपैरेटिव डिग्री हम मोर लगाकर बनाएंगे, मोर पावरफुल। नेक्स्ट है comics are the of all the books and magazines. Funny, funny Y से एंड हो रहा है और वाई से पहले हमारा कॉन्सोनेंट है तो वाई को हटाकर हम रिमूव करेंगे, रिमूव करके हम चेंज करेंगे इसे आई में और ई आर और E S T superlative degree के लिए। अब देखो कॉमिक्स जो हैं ऑल बुक्स, जितनी भी बुक्स हैं और मैगजीन्स हैं उनसे ज़्यादा फनी हैं। एक कॉमिक्स टाइप की जो आपकी बुक्स हैं उनको हमने सभी तरह की बुक्स और मैगजीन के साथ कंपेयर किया है, मीन्स मोर देन वन। तो यहाँ पर हम सुपरलेटिव, जब हम एक चीज़ का दो या दो से ज़्यादा के साथ कंपेयर करेंगे तो हम superlative degree of comparison use करेंगे। और एक और पहचान की जब जैसे कॉमिक्स are the लिखा हुआ है तो दा अगर आपका है और उसके बाद हमें कोई डिग्री ऑफ कंपैरिजन यूज़ करनी है तो वो हम superlative degree of comparison use करेंगे। फनी का क्या बनेगा, फनीएस्ट।
नेक्स्ट है हमारा diamonds are dash than gold. Diamond और गोल्ड टू टाइप्स के मेटल्स में टू टाइप डायमंड और गोल्ड दो के बीच में कंपैरिजन है। कॉस्टली का बन जाएगा कॉस्टलियर। आगे है हमारा नोटी कंपैरिजन। नोटी कंपैरिजन क्यों कहा गया है इसे देखेंगे। There are some naughty comparison, these words just do not follow any rules. पिछली वर्कशीट में हमने बेटा यहाँ पर कुछ रूल्स लर्न किए और डिस्कस किए जिसकी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री क्या लगाकर बनाना है। कुछ रूल्स हैं जो हर एक वर्ड के ऐसे ही बनेंगे, लेकिन ये हमारे हैं नोटी कंपैरिजन। नोटी क्यों? क्योंकि ये को, कोई भी रूल फॉलो नहीं करते हैं। इनका कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री पॉजिटिव से या आपस में तीनों बिल्कुल डिफरेंट हैं, इन्हें हमें लर्न करना होता है। जैसे गुड, गुड का क्या? बेटर, बेस्ट। ऐसा नहीं कि गुड के आगे हमने ई आर लगा दिया। देखो गुड और बेटर में कोई भी लेटर आपस में मैच नहीं कर रहा, ये बिल्कुल डिफरेंट है, नोटी कंपैरिजन है ये, क्योंकि ये कोई रूल फॉलो नहीं करता कि ई आर लगा कर बनाना है या ई एस टी। ये हमें लर्न करना पड़ेगा। Good, better, best, bad, worse, worst, little, less, least, much और मैनी का दोनों का क्या बनेगा कंपैरेटिव? मोर और सुपरलेटिव मोस्ट। वर्कशीट थ्री देखेंगे। Rajat and Sonali have won a debate competition. They are throwing an ice cream party for their friends. Given below is the ice cream card of Dairy Fun by Quality Ice Cream. See it carefully. ये देखो, ये आप रजत और सोनाली ने एक डिबेट कंपटीशन जीता है और वो अब आइसक्रीम पार्टी दे रही हैं अपने फ्रेंड्स को। और ये आइसक्रीम कार्ड है, इसमें टाइप दिए हुए हैं कुछ कि कितने टाइप की आइसक्रीम वहाँ पर है quality ice cream dairy fun में। Now complete the conversation between Rajat and Sonali to decide the ice cream to be selected. ये नीचे आपको सोनाली और रजत के बीच में बातचीत दी गई है और आपकी कौन सी आइसक्रीम सिलेक्ट करें, कौन सी कितनी लेनी है आइसक्रीम, आप इसे रीड करोगे और इस नोटी कंपैरिजन को ही आप यूज़ करेंगे। Use the naughty comparisons wherever possible. Rajat, I just don't believe that we have won. Rajat क्या कह रहा है कि मुझे बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा कि हम जीत गए हैं। Sonali, that's the dash thing that has happened to us this month.
वो कह रहा है कि हम जीत गए हैं और सोनाली क्या कह रही है कि ये सबसे कैसी चीज़ है? अच्छी। जीतना कैसी चीज़ होती है? गुड थिंग और दा लगा हुआ है और सबसे अच्छी चीज़ है that has happen to us this month जो कि इस महीने हमारे साथ घटी है। अच्छी बात है। That is the dash thing good good के अच्छे के लिए गुड यूज़ करेंगे, लेकिन सबसे अच्छी बात दा ब्लैंक से पहले लगा हुआ है it means we have to use the superlative degree of comparison good की क्या बनेगी superlative degree of comparison best Rajat the wait for the result was dash than anything else कि जो रिज़ल्ट का इंतज़ार करना होता है वह किसी और चीज़ से ज़्यादा बुरा होता है। जब हम किसी चीज़ का रिज़ल्ट का वेट करना पड़े तो हमें कैसा लगता है? बुरा लगता है। अब यहाँ पर देन एनीथिंग एल्स एक तो देन अगर सेंटेंस में आता है तो हम comparative degree of comparison use करते हैं। बुरा, कि रिज़ल्ट का इंतज़ार करना बुरा लगता है किसी और चीज़ से। तो यहाँ पर देन भी आया है और रिज़ल्ट का इंतज़ार करना किसी दूसरी चीज़ काम से कंपेयर किया गया है और बैड का हमारा यहाँ पे क्या बनेगा? Worse W O R S E now for the party which ice cream would you like कि अब रजत कह रहा है कि अब हाँ पार्टी के लिए आप कौन सी आइसक्रीम लेना पसंद करेंगे? Sonali I think bricks would be dash than cups again यहाँ पर ब्रिक्स आइसक्रीम और कप्स के बारे में कंपेयर हो रहा है। मुझे लगता है कि जो ब्रिक्स हैं वो कप्स से ज़्यादा अच्छी हैं होंगी। They will cost dash too और वो जब हम कोई चीज़ खरीदते हैं तो उसकी कीमत भी देखते हैं और क्वालिटी भी देखते हैं। तो इसी तरह से वो कह रही है कि ब्रिक्स जो है कप से अच्छी भी होंगी और they will cost less too. अच्छी के लिए हमने यहाँ पर बेटर, गुड का बेटर बना दिया, कप्स और ब्रिक्स के बीच में कंपेयर हो रहा है और कॉस्ट क्या है, less too. Little less least, यहाँ पर less comparative degree of little कि उनकी कीमत भी कम होगी। Rajat, but what about orange bars? All my friends say that sticks are the dash, they all enjoy eating them. अब ऑरेंज बार्स के बारे में आपकी क्या राय है? रजत कह रहा है कि मेरे सारे फ्रेंड्स कहते हैं स्टिक्स जो हैं सबसे अच्छी होती हैं। Are the they all enjoy eating them. तो यहाँ पर हमने सबसे अच्छी किस बात से आइडिया लगाया? They all enjoy eating them, कि जो मेरे फ्रेंड्स हैं वो सारे उन्हें खाना पसंद करते हैं। It means they are the best. All my friends say that sticks are the best. Good, better, best, the आ गया superlative degree.
Sonali, I think orange bars are the worst, they hurt the throat. गले को ख़राब करती हैं। The blank से पहले आया है कि मुझे लगता है कि ऑरेंज बार्स जो हैं सबसे बेकार होती हैं क्योंकि वो गला ख़राब करती हैं। तो बेकार के लिए बैड और सबसे ज़्यादा बेकार के लिए सुपरलेटिव क्या बनेगी बैड की? वर्स्ट। ब्लैंक से पहले दा आया है। Rajat, but we can't leave them out completely, लेकिन हम उन्हें बिल्कुल तो नहीं छोड़ सकते। कुछ लोग तो ऑरेंज बार्स को भी पसंद करते हैं। We will have dash dash orange bars than cups, कि हम कप्स से थोड़ी कम ऑरेंज बार्स लेंगे, तो लिटिल लेस, लेस आएगा। सोनाली, दैट्स ऑल राइट, कि हाँ ये ठीक है, but we will also buy the new ice cream Max biscuit, लेकिन हम जो नई आइसक्रीम मैक्स बिस्किट आई है वो भी खरीदेंगे। माई डैश फ्रेंड सेज, कौन सा फ्रेंड? My best friend. अब आप यहाँ बेस्ट यूज़ कर रही हैं superlative degree of comparison of good, good better best. लेकिन आप ये देखो कि जहाँ पर हमने सुपरलेटिव डिग्री यूज़ की है वहाँ ब्लैंक से पहले दा आया है, लेकिन दा से हमने आइडिया लगाया कि यहाँ सुपरलेटिव डिग्री लगेगी, लेकिन यहाँ तो ब्लैंक से पहले दा नहीं आया। My best friend है तो यहाँ पर दा क्यों नहीं आया कि जब हमारा कोई पोजेसिव ये एडजेक्टिव होता है, पोजेसिव डिटर्मिनर होता है my your, तो हम सुपरलेटिव डिग्री के साथ दा का यूज़ नहीं करते। My best, my the best कभी नहीं होगा, your the best, my best friend. Says that they have the most wonderful taste can one can think of, कि मेरे बेस्ट फ्रेंड कहता है कि वो जो आइसक्रीम है मैक्स बिस्किट वो सबसे ज़्यादा अच्छी है, इतना टेस्ट उसका अच्छा है कि कोई सोच भी नहीं सकता। Next Rajat, I would rather prefer chocolate Cornetto cones, कि मैं चॉकलेट कॉर्नेटो कॉन्स को भी प्रेफर करूँगा, वो भी खरीदेंगे हम। सोनाली, आहा, they are the dash wanted, कि वो सबसे ज़्यादा चाहते हैं उसे लोग, they are the most wanted. Now you are talking like my friend, कि अब तुम मेरे दोस्त की तरह बातें कर रहे हो, मीन्स अच्छी बात कर रहे हो कि आप ये वाली आइसक्रीम भी खरीदोगे। तो आज के लिए इतना ही, और आप यहाँ तक अपनी वर्कशीट थ्री तक कंप्लीट करेंगे अपनी बुक को। Thanks, have a nice day.